नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये हमारा जो all India trade test AITT 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था मैकेनिक मोटर व्हीकल का फर्स्ट ईयर का, उसी का ये हमारा ऑफिशियल पीडीएफ है। तो बहुत से लोग कह रहे थे कि सर हमारा मैकेनिक मोटर व्हीकल का जो पिछले साल में पेपर हुआ था उसका हमें क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कर दीजिए। तो देखिए यही हमारा क्वेश्चन पेपर है। ठीक, देखिए पिछले साल जो आपका एग्जाम पैटर्न था वो था कि आपका जो ट्रेड थ्योरी रहेगा उससे आपका चालीस क्वेश्चन पूछा गया था और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से बीस क्वेश्चन पूछा गया था और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से बीस क्वेश्चन पूछा गया था। तो टोटल मिला के यहाँ पर अस्सी क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल में। लेकिन इस बार क्या है कि आपका एग्जाम पैटर्न चेंज हो चुका है। इस बार जो आपके ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वह पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यही है आपका ऑफिशियल एग्जाम पैटर्न जो दो हज़ार इक्कीस और बाईस में होने वाला है। ठीक, अब देखिए पिछले साल किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे मैकेनिक मोटर व्हीकल से, तो उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। तो इसे हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। देखिए यहाँ पर सीरियल नंबर, क्वेश्चन आईडी और क्वेश्चन एंड आंसर के बारे में यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर दोस्तों पहला क्वेश्चन है, which type of abrasive removes heavy stock of material. किस प्रकार का अपघर्षक अब्रेसिव अधिक सामग्री को हटा देता है? तो ये जो हटाने का कार्य करता है वह सिलिकॉन कार्बाइड। तो जो सिलिकॉन कार्बाइड होता है अब्रेसिव, वह क्या करता है, ज़्यादा मटेरियल हटाता है। ठीक, तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सिलिकॉन कार्बाइड। देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, which part of a drill is fitted on the machine, यानी कि ड्रिल का कौन सा भाग मशीन पर फिट किया जाता है। तो देखिए ड्रिल का जो भाग मशीन पर फिट किया जाता है वो हमारा रहता है सैंक। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सैंक। तो सैंक यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अगला जो क्वेश्चन है हमारा तीसरा question, which tool is used in the make internal threading in the component. घटक में आंतरिक थ्रेड यानी कि चूड़ियाँ बनाने के लिए हम लोग किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो देखिए घटक में आंतरिक थ्रेडिंग या चूड़ियाँ बनाने के लिए जो हम लोग थ्रेड यूज करते हैं, सॉरी आंतरिक थ्रेड बनाने के लिए जो हम लोग उपकरण यूज करते हैं वो हमारा रहता है टैप। तो जो टैप होता है उसका प्रयोग हम लोग आंतरिक चूड़ियाँ बनाने के लिए करते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो चौथा क्वेश्चन है वो कह रहा है यहाँ पर कि what is the type of the mechanical hazard in the workshop. Workshop में यांत्रिक खतरों का प्रकार क्या है? तो देखिए जो मैकेनिकल हैजर्ड है वर्कशॉप में वो है कि अनगार्डेड मशीनरी यानी कि गैर संरक्षित मशीनरी जो होते हैं यह क्या होते हैं, यांत्रिक खतरों के प्रकार होते हैं। अब देखिए यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है, which is the safety precautions to be adopted in handling diesel machine. Diesel machine को संभालने के लिए अपनाई जाने वाली जो सुरक्षा सावधानियां हैं वह कौन सी हैं? तो यह है आपका कि remove safeguard of rotating part, घूमने वाले हिस्सों का सेफ गार्ड निकालें।
देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन है, how the quality of fuel delivery vary in a running diesel engine. चल रहे डीजल इंजन में ईंधन वितरण की मात्रा कैसे भिन्न होती है? तो ये जो भिन्न होती है होता है बाय कंट्रोल रैक, नियंत्रण रैक के द्वारा होता है। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, what is the type of the governor. Governor का प्रकार क्या है? तो देखिए यहाँ पर जो आपको गवर्नर दिख रहा है ये हमारा गवर्नर है न्यूमेटिक गवर्नर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, न्यूमेटिक गवर्नर। आठवां क्वेश्चन है, which fuel related with cetane number. कौन सा ईंधन सीटेन नंबर से संबंधित है? देखिए यहाँ पर वैसे तो देखिए जो सीटेन नंबर होता है ये आपका डीजल से संबंध रखता है और जो हमारा ऑक्टेन नंबर होता है वो हमारा पेट्रोल से संबंध रखता है, ठीक। इसे आप लोग जरूर ध्यान में दीजिए, लेकिन पता नहीं क्यों इन्होंने निम्मी वालों ने इसे पेट्रोल यहाँ पर कहा है। तो सीटेन नंबर देखिए जो होता है ये पेट्रोल के लिए यहाँ पर इन्होंने आंसर दिया है, ठीक। तो इस बात को आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि अगर आप लोग आईटीआई के एग्जाम निम्मी वाला देने जा रहे हैं तो वहाँ पर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर सभी लोग क्या किए हैं कि पेट्रोल को टिक किए हैं कि सीटेन नंबर। वैसे जो सीटेन नंबर होता है रियल में वह हमारा डीजल के लिए होता है, ना कि पेट्रोल के लिए। इस बात को ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि अगर आप लोग कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और वहाँ पर जो आप सॉल्व करेंगे वहाँ पर आपको सीटेन नंबर आपको डीजल के लिए लगाना है। जो पेट्रोल होता है ये हमारा ऑक्टेन नंबर के लिए रहेगा। तो ऑक्टेन नंबर के लिए हम लोग पेट्रोल यूज करेंगे, सीटेन नंबर के लिए हम लोग डीजल यूज करेंगे। इसे ज़रूर ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर निम्मी वालों ने गलत आंसर दे दिया है। नौवां क्वेश्चन है कि where the gas turbine are used. Gas turbine का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो देखिए जो गैस टर्बाइन होता है इसका यूज एयरक्राफ्ट यानी कि हवाई जहाज में किया जाता है। दसवां क्वेश्चन है, which tool is use to remove valve. Valve को हटाने के लिए किस प्रकार के उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए वाल्व को हटाने के लिए जो हम लोग उपकरण यूज करते हैं वह हमारा valve spring compressor, valve spring compressor का यूज करते हैं वाल्व को हटाने के लिए। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है हमारा, what is the acronym for EGR in emission control system. Emission नियंत्रण प्रणाली में ईजीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए ईजीआर का जो फुल फॉर्म होता है एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन होता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन। बारह नंबर का क्वेश्चन है, what instrument used to check run out of commutator. Commutator के रन आउट की जांच करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए कम्यूटेटर के रन आउट की जांच करने के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वो हमारा रहता है डायल गेज। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, डायल गेज। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, which condition does a dynamo highly charge by battery. Dynamo किस स्थिति में बैटरी को अत्यधिक चार्ज करता है? तो ये जो अधिक चार्ज करने का कार्य करता है यहाँ पर देखिए निम्मी ने कोई भी आंसर यहाँ पर दिया नहीं है, इसे शायद इन लोगों ने रॉन्ग साबित कर दिया होगा, तो इसलिए यहाँ पर कोई भी आंसर नहीं दिया गया और ये सब कुछ रॉन्ग यहाँ पर आंसर दे रहा है। ठीक, देखिए यहाँ पर चौदह नंबर का क्वेश्चन है, which spanner use to zero setting in outside micrometer. Outside micrometer में शून्य सेटिंग के लिए किस स्पैनर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है हुक स्पैनर। यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, हुक स्पैनर। यहाँ पर फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the bevelled graduated sleeve of outside micrometer. बाहरी माइक्रोमीटर के बेवल ग्रेजुएटेड स्लीव का नाम क्या है? तो इसका जो नाम है वो होता है हमारा थिम्बल। तो इसका यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, थिम्बल। सोलह नंबर क्वेश्चन है, which gauge is use to check the inflation of tyre. Tyre के स्थिति इन्फ्लेशन की जांच के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए जो गेज यूज किया जाता है वह गेज रहता है प्रेशर गेज। अब यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है, what are the two instrument use to measure the warpage of the fly wheel. Fly wheel के वारपेज को मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले दो उपकरण का नाम क्या है? तो ये जो दो उपकरण हैं स्ट्रेट एज और फिलर गेज होते हैं। यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the circuit. Circuit का नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर जो सर्किट है ये हमारा ओपन सर्किट है। तो यहाँ पर इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा ओपन सर्किट। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, what is the battery charge rate indicates by the floating level of hydrometer. Hydrometer का फ्लोटिंग स्तर में बैटरी चार्ज दर क्या बताती है? तो ये जो बताता है ये हमारा फुल चार्ज को बताता है। यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, फुल चार्ज। बीस नंबर क्वेश्चन है, how is the battery capacity expressed. Battery की क्षमता कैसे व्यक्त की जाती है? तो देखिए जो बैटरी की क्षमता होती है एम्पियर हावर रेटिंग में व्यक्त की जाती है। तो एम्पियर हावर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, how many cells are in the बारह वोल्ट बैटरी। बारह वोल्ट बैटरी में कितने सेल होते हैं? देखिए बारह वोल्ट बैटरी में जो सेल होते हैं वह छः सेल होते हैं। यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बारह वोल्ट के बैटरी में छः सेल होते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन है, which measuring instrument use to measure the ampere volt and resistance. Ampere volt और प्रतिरोध को मापने के लिए किस मापक यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो देखिए एम्पियर वोल्ट और प्रतिरोध मापने के लिए मल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, which measure the liquid resistance of flow, यानी कि प्रवाह के तरल प्रतिरोध को कौन मापता है? तो देखिए जो प्रवाह के तरल प्रतिरोध को मापता है वो हमारा रहता है विस्कोसिटी, यानी कि श्यानता रहता है। तो यानी कि which measure the liquid resistance of flow, यानी कि प्रवाह के तरल प्रतिरोध को मापने का कार्य विस्कोसिटी यानी कि श्यानता का होता है।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, which law is applied in hydraulic brake system. Hydraulic brake system में कौन सा नियम लागू होता है? तो देखिए हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम में जो नियम लागू होता है वो रहता है पास्कल का नियम। तो पास्कल का नियम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, when did first car rolled in the street of Calcutta, यानी कि कलकत्ता में पहली बार कार कब चली? तो देखिए कलकत्ता में जो पहली बार कार चली थी वह अठारह सौ सतासी ईस्वी में चली थी। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है, which ministry of India regulate the motor vehicle activity. Bharat का कौन सा मंत्रालय मोटर वाहन गतिविधि को नियंत्रित करता है? यह नियंत्रित करता है minister of road transport and highways, यानी कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the indicator. ये जो आपको इंडिकेटर दिख रहा है ये किस प्रकार का इंडिकेटर है? ये इकोनॉमी मोड का इंडिकेटर है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, which is the power developed in an engine. एक इंजन में विकसित जो विकसित शक्ति होती है वह कौन सी होती है? ये रहता है हमारा I H P, ठीक, इंडिकेटेड हार्स पावर होता है। तो I H P मतलब indicated horse power. Twenty nine number question है, what is the name of the piston head. Piston head का नाम क्या है? ये जो आपको फिगर में दिख रहा है ये हमारा कहलाता है डोमड हेड। तो डोमड हेड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तीस नंबर क्वेश्चन है, which measuring instrument use to check the fly wheel face out. Fly wheel face out को चेक करने के लिए किस मापक यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है डायल इंडिकेटर का प्रयोग करते हैं व्हील फेस आउट को चेक करने के लिए। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as the X. X के रूप में जो चिन्हित भाग है ये क्या होता है? तो ये होता है हमारा रिंग ग्रूव्स। तो रिंग ग्रूव्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा जो आपको फिगर दिख रहा है, इसमें जो यक्स भाग है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the diagram. चित्र में ये जो आपको फिगर दिख रहा है ये कौन सा फिगर है? ये हमारा कहलाता है वाल्व टाइमिंग डायग्राम है। तैंतीस number question, what is the name of the portion below the position sorry below the piston boss. Piston boss के नीचे के हिस्से का नाम क्या है? तो देखिए पिस्टन बास के नीचे का जो हिस्सा होता है वह कहलाता है skirt of the piston, piston का स्कर्ट होता है वो। Thirty four number question, what is the name of the part mark as the X. X के रूप में जो चिन्हित भाग है ये कौन सा है? यहाँ पर जो आपको यक्स वाला पार्ट दिख रहा है ये हमारा कहलाता है सिलेंडर हेड। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, cylinder head. Thirty five number question है, which is the most preferred used to taper roller bearing, यानी कि टेपर रोलर बियरिंग का सबसे पसंदीदा उपयोग कौन सा है? तो देखिए टेपर रोलर बियरिंग का जो सबसे पसंदीदा उपयोग होता है ये रहता है डिफरेंशियल एंड व्हील हब। तो डिफरेंशियल और व्हील हब यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, where the fly wheel is fitted in the engine. Engine में फ्लाई व्हील कहाँ पर स्थित होता है? देखिए इंजन में जो फ्लाई व्हील स्थित होता है या क्रैंक शाफ्ट पर स्थित होता है।
Thirty seven number question, what is the name of the testing mark as the X. X के रूप में जो चिन्हित परीक्षण का नाम है वो क्या है? तो ये कहलाता है हमारा thermostat valve testing. Thermostat valve testing यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which engine is use to petrol oil lubrication system. Petrol तेल लुब्रिकेशन प्रणाली में किस इंजन का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है टू स्ट्रोक इंजन का प्रयोग किया जाता है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which part connect the petrol engine inlet manifold. कौन सा भाग पेट्रोल इंजन इनलेट मैनिफोल्ड को जोड़ता है? तो एक जोड़ता है कार्बोरेटर। तो यहाँ पे इसका सही आंसर करेक्ट हो जाएगा कार्बोरेटर। चालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the material of exhaust manifold. Exhaust manifold में प्रयोग होने वाले सामग्री कौन से हैं? तो ये होते हैं कास्ट आयरन जो होता है ये एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में प्रयोग होने वाला सामग्री है। ढलवा लोहा करेक्ट आंसर होगा वहाँ पे। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, what are the fundamental unit. अब देखिए यहाँ पर दोस्तों जो हमारा इकतालीस से लेकर साठ तक जो भी क्वेश्चन रहेंगे ये हमारे वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक, अब देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन यहाँ पर है फोर्टी वन नंबर का वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का कि what is the fundamental unit, मूलभूत इकाइयाँ कौन सी हैं। तो देखिए जो मूलभूत इकाइयाँ हैं ये आपको लेंथ, मास और टाइम क्या है कि मूलभूत इकाई हैं। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, what denotes letter capital M in M K S system. M K S system में जो एम होता है ये क्या दर्शाता है? तो देखिए एम दर्शाता है आपका मीटर को, के बताता है किलोग्राम को, एस बताता है सेकंड को। Forty three number question, what is the product of zero point zero zero three into zero point five. तो इन दोनों का गुणनफल कितना होगा? तो देखिए तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, दशमलव कितने अंक पे लगेगा? चार अंक पे, तो आगे और जीरो बढ़ेगा, तो यहाँ पर जीरो दशमलव double zero one five, option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, what is the definition of ratio. अनुपात की परिभाषा क्या है? ये कहलाता है relation of two quantities of the same kind, एक ही तरह की दो मात्राओं का अनुपात। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, what will be the RPM of smaller gear if a 180 mm dia meshes with 60 mm dia gear and the bigger gear makes 60 RPM। यदि 180 mm व्यास वाला गियर 60 mm व्यास वाले गियर पर जुड़ा हुआ है तो बड़ा गियर 60 आरपीएम से घूमता है, तो छोटे गियर का आरपीएम क्या होगा? ये आरपीएम होगा 180 आरपीएम। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resistance to elastic deformation in a cutting tool. धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करता है? यह रहता है हमारा हार्डनेस यानी कि कठोरता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, which alloy steel is using for make precise precise instrument, यानी कि किसी मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है। तो देखिए जिस मिश्र मिश्र इस्पात का प्रयोग हम लोग कीमती उपकरण बनाने के लिए करते हैं वो रहता है हमारा इनवार स्टील, यानी कि इनवार इस्पात यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 48 नंबर क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? जिसे डेंसिटी यानी कि घनत्व कहा जाता है। 49 नंबर क्वेश्चन है, what is called if a body passes only magnitude or size alone. जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहते हैं? देखिए जिसमें परिमाण या साइज होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं स्केलर यानी कि अदिश राशि बोलते हैं, और जिसमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं उसे हम लोग वेक्टर क्वांटिटी यानी कि सदिश राशि कहते हैं। 50 number question, what is the value of specific heat of water. पानी की जो विशिष्ट ऊष्मा होती है वह कितनी होती है? देखिए जो पानी की विशिष्ट ऊष्मा होती है वह एक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस होती है। 51 नंबर क्वेश्चन है, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. Fahrenheit scale में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो देखिए फ़ारेनहाइट स्केल में जो पानी का बॉइलिंग पॉइंट होता है वो रहता है 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। 52 नंबर क्वेश्चन है कि कन्वर्ट माइनस दो सौ तिहत्तर degree Celsius into Kelvin scale. Kelvin scale में इसको चेंज करना है जो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस है। तो देखिए हम लोग डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसी में दो सौ तिहत्तर ऐड कर देते हैं, ठीक। तो ये हमारा डिग्री सेल्सियस में माइनस दो सौ तिहत्तर, तो इसमें प्लस दो सौ तिहत्तर और ऐड करेंगे तो ये हमारा केल्विन में आ जाएगा, यानी कि ये जीरो डिग्री केल्विन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि माइनस दो सौ तिहत्तर प्लस दो सौ तिहत्तर आपस में जीरो हो जाएंगे। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, which is the unit of current. धारा की इकाई क्या है? तो धारा की इकाई होती है ampere. Fifty four number question है, which is very good conductor. सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो जो हमारा कॉपर यानी कि तांबा होता है वह सबसे अच्छा चालक होता है। 55 नंबर क्वेश्चन है, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron 220 volt and 500 watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट और 500 वाट है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा? तो इसका जो प्रतिरोध आएगा वह छियानवे दशमलव आठ ओम आ जाएगा। 56 नंबर क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी? कह रहा है जिसका क्षेत्रफल 625 है। तो देखिए वर्ग का जो भुजा होता है वह दोनों समान होता है, आमने सामने हो या फिर कोई भी हो, तो वर्ग की जो भी भुजाएं होती हैं सब समान होती हैं। तो देखिए यहाँ पर भुजा अगर ए ए मान लेते हैं तो यहाँ पर जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है वह ए स्क्वायर होता है, और ए स्क्वायर का मान दिया है 625, और इसमें पूछा था कि वर्ग की भुजा क्या होगी, तो इसका हम लोग वर्गमूल ले लेंगे, तो अंडर रूट छः सौ पच्चीस का जब हम लोग वर्गमूल लेंगे यहाँ पर 25 हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
Fifty seven number question, what is the perimeter of scalene triangle having side of forty M M, twenty M M, twenty eight M M. उस विषमभुज त्रिभुज का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजाओं की माप चालीस एम एम, बीस एम एम और अट्ठाईस एम एम है। तो देखिए जो त्रिभुज की भुजाएं हैं चालीस हैं, बीस हैं और अट्ठाईस हैं, और त्रिभुज का जो परिमाप होता है त्रिभुज का वह होता है तीनों भुजाओं का योग ही त्रिभुज का परिमाप होता है। तो चालीस, बीस और अट्ठाईस ये तीनों जब योग करेंगे हम लोग तो अट्ठासी एम एम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन है, what is the velocity ratio of a wheel and axle if the radii of wheel and axle are तीन सौ पचहत्तर एम एम एंड पचहत्तर एम एम रिस्पेक्टिवली। व्हील और एक्सल का वेगानुपात क्या होगा यदि व्हील और एक्सल की त्रिज्या क्रम से तीन सौ पचहत्तर और पचहत्तर एम एम है, तो ये आएगा आपका पाँच, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ पचहत्तर बटे पचहत्तर जब हम लोग करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो हमारा पाँच बार में कट जाएगा, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच। देखिए यहाँ पर फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which example for first order lever. First order lever के लिए कौन सा उदाहरण है? तो फर्स्ट ऑर्डर लीवर के लिए जो उदाहरण है वो है a pair of scissors, scissors का एक पेयर। साठ नंबर क्वेश्चन है, what is the value of theta if sine theta equal to, यानी कि साइन कितने अंश का मान under root three by two होता है। तो देखिए साइन साठ अंश का मान under root three by two होता है। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है वो हमारा एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से बेस क्वेश्चन है, इकसठ से लेकर अस्सी तक। ठीक, तो इकसठ नंबर क्वेश्चन है, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद जो अगला कदम होता है वह क्या होता है? तो देखिए साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद जो अगला कदम होता है वह होता है कि अपीयर एट इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है कि fill in the blank with respective progressive tense of the verb the train dot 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 through the tunnel. क्रिया के वर्तमान प्रगतिशील काल के साथ रिक्त स्थान भरें। द ट्रेन क्या है यहाँ पर भरा जाए is passing through the tunnel, यानी कि जो ट्रेन है वह सुरंग से पास कर रही है। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, word that is pronounced the same as another but word difference in the meaning is called. वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है होमोफोन। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? तो देखिए इंटरनेट पर जो अवैध गतिविधि की जाती है वह कहलाता है साइबर क्राइम, यानी कि अपराध कहलाता है। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, what is the expansion of F Y I S M S. F Y S M S का विस्तार क्या होता है? तो जिसमें एफ वाई का फुल फॉर्म होता है for your information. Sixty six number question है, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन में जो टेक्स्ट होता है वह लेंथ वाइज प्रिंट होता है? तो ये होता है हमारा पोर्ट्रेट मोड में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाए, portrait mode. Sixty seven number question है, the expansion of W A N is. W N का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है wide area network.
सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है कमिटमेंट। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which is not an essential characteristic to achieve success. सफलता प्राप्त करने के लिए कौन से एक आवश्यक लक्षण नहीं है? ये अनथेटिक अनएथिकल वर्क है। तो अनएथिकल वर्क यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication. किसको कमजोर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो ये माना जाता है कि मैसेज इज एम्बिगियस, संदेश अगर आप कोई कह रहे हैं, अगर आप स्पष्ट नहीं कह पा रहे हैं तो वह हमारा जो कम्युनिकेशन होता है वह पुअर कम्युनिकेशन कहलाता है। तो यहाँ पर मैसेज इज एम्बिगियस, संदेश का स्पष्ट होना ही पुअर कम्युनिकेशन होता है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salary, rental, electricity ETC comes under. कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराया, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है हमारा वर्किंग कैपिटल यानी कि कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, in an economic growth role of entrepreneur is to. आर्थिक विकास में उद्यमी की भूमिका क्या होती है? ये होता है इम्प्रूव पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय में सुधार। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the expansion of ATM is. ATM का फुल फॉर्म क्या होता है? तो होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of these document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए निम्न में से कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं है? तो ये होता है हमारा इनकम सर्टिफिकेट, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the study of living things in relation to their environment is called. उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है इकोलॉजी यानी कि पारिस्थितिकी कहा जाता है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, vibration and radiation comes under. कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं फिजिकल हैजर्ड यानी कि शारीरिक जोखिम के अंतर्गत आते हैं। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, under factory act the workers weekly hours should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी किससे अधिक नहीं होने चाहिए? तो 48 आवर से अधिक नहीं होने चाहिए। 78 नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is an air pollution. कौन सा एक वायु प्रदूषक है? तो देखिए जो वायु प्रदूषक है वह हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ होता है। 79 नंबर क्वेश्चन है, the total number of popular quantity quality tool are. लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी होती है? तो ये होती है सात। Which formula is correct by quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो ये formula Q equal to P by Q वाला फार्मूला सही है। तो अस्सी का यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि mechanic motor vehicle first year का पेपर था। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आप लोग सेकंड ईयर का भी पेपर देखना चाहते हैं तो आप लोग इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सेकंड ईयर का भी पेपर अपलोड कर दिया, आप चाहे तो वहाँ से भी देख सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.